तो भाई बात ऐसी है कि इंटरनेट पे लगने वाली है आग, क्योंकि वैजयंती मूवीज ने हम सबकी एक्सपेक्टेशंस के पार जाके आज महाशिवरात्रि के पावन पर्व पे kalki 2898 ad का प्रमोशन आखिरकार स्टार्ट कर ही दिया। एंड इंटरेस्टिंगली उन्होंने अब कैरेक्टर्स के फर्स्ट लुक के बाद उनके नाम और उनकी little bit of character detailing भी बतानी शुरू कर दी। यानी कि अभी तक हम सब जो अंधेरे में तीर मार रहे थे कि मूवी में हमें क्या दिखेगा और क्या नहीं दिखेगा, या मूवी की स्टोरी लाइन क्या होगी, या फिर कैरेक्टर्स क्या क्या होंगे, उन सारी ही स्पेकुलेशन से इतर कुछ थ्योरीज सच होने वाली हैं और कुछ ऐसे गायब हो जाएंगी जैसे गधे के सर से सींग। या कहीं ऐसा तो नहीं कि जो दिखाई दे रहा है वो सिर्फ सिक्के का एक पहलू हो, सिर्फ टेल साइड हो जबकि हेड साइड कुछ और ही है। तो मेरी जान, स्वागत है तुम सबका सिनेमा अनफिल्टर्ड की एक और एनालिसिस वीडियो में, और मैं हूं आपका हमदम, आपका दोस्त प्रेम। मेरी जान, कई दिनों से ये अंदाजे लगाए जा रहे थे कि 8 मार्च यानी कि आज महाशिवरात्रि से kalki मूवी का प्रमोशन स्टार्ट होगा या नहीं। पहले कुछ रिपोर्ट्स आई थी कि स्टार्ट होगा, फिर कुछ ऐसी डिटेल्स आई कि ऐसा नहीं होने वाला, जिसको लेके ट्विटर वगैरह के ऊपर लोगों ने मेकर्स के मजे भी लिए, भाई ट्रोल किया उनको कि भाई कब स्टार्ट करोगे मूवी का प्रमोशन, कहीं फिर से डिले तो नहीं करने वाले, क्योंकि मूवी के डिले होने की खबरें भी आने लगी थी। लेकिन जैसा कि मैंने बताया था कि अपने पास है टाइम मशीन और साथ ही मूवी की कुछ खुफिया जानकारी भी, तो इसलिए मैंने कहा था कि 8 मार्च को मूवी का प्रमोशन स्टार्ट हो जाएगा, डोंट वरी। हालांकि वीडियो के कमेंट्स में मेरे को भी लपेटने की नाकाम कोशिशें हुई, लेकिन देखो परिणाम तुम्हारे सामने है, प्रमोशन स्टार्ट हो गया है और ऐसा वैसा नहीं, डायरेक्ट मूवी के मेन लीड यानी कि Prabhas के कैरेक्टर की काफी तगड़ी डिटेल सामने आ गई है, वो भी ऑफिशियली, हवा में बातें नहीं हो रही है। आज सुबह सुबह सबसे पहले तो वैजयंती मूवीज ने एक सरप्राइज के साथ हमें महाशिवरात्रि विश की और हमें बताया कि आज शाम को 5 बजे हम किसी से मिलने वाले हैं। अब मैं सुबह वाली पोस्ट का जिक्र यहाँ पे इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हमने जो कुछ 5 बजे देखा उसकी डिटेलिंग सुबह वाली पोस्ट में ही दी गई थी। इवन यही नहीं, शायद इसकी हिंट हमें kalki के ग्लिम्प्स में भी दे दी गई थी। और यहां से हमें Prabhas के कैरेक्टर की हिंट्स ही नहीं मिल रही हैं, बल्कि मूवी में उनका पोटेंशियली जो रोल होने वाला है उसकी भी हिंट्स मिल रही हैं। एक एक करके सब पे बात करेंगे। सुबह के पोस्ट में लिखा था world knows him as and picture पे लिखा था व्हाट्स हिज नेम, यानी कि इतना तो तय था कि हमारे सामने किसी ऐसे कैरेक्टर की डिटेल या उसका नाम आने वाला है जो शिवजी से रिलेटेड है, क्योंकि भाई शिवलिंग की वो पिक्चर भी डाली गई थी जो कि हमने kalki के ग्लिम्प्स में देखी थी, जहां पे जिस टेम्पल में, जिसको मैं सेवन चिरंजीवी टेम्पल बोलता आया हूं, वहां पे हमने अश्वत्थामा के कैरेक्टर को आंखें खोलते हुए देखा था। तो वो शिवलिंग हमें सुबह दिखा दिया गया। तो पहले तो मुझे भी यही लगा कि मे बी ये लोग Prabhas का नहीं बल्कि अमिताभ बच्चन के कैरेक्टर का नाम ऑफिशियली अनाउंस करेंगे एज अश्वत्थामा, क्योंकि हमारे स्क्रिप्चर्स में कई जगह पे ये मेंशन है कि अश्वत्थामा जो है वो भगवान शिव के अंशावतार हैं, तो इसलिए अश्वत्थामा का रिवेलेशन परफेक्ट सेंस बनाता था। लेकिन यहां हमारे साथ हो गया खेला, और इसके साथ ही साथ हमें यह भी बता दिया गया कि बेटा तुम लोग कितने भी दिमाग के घोड़े दौड़ाते रहो, लेकिन मूवी में जो दिखेगा वो हम सबकी एक्सपेक्टेशन से परे होगा और बहुत ऊंची चीज होगा। खैर, इसका अंदाजा तो हमें kalki के ग्लिम्प्स से भी मिल गया था कि भाई मामला कुछ गर्म होने वाला है। वेल, तो हमारे सामने रिवील किया गया BHAIRAVA का कैरेक्टर, BHAIRAVA या फिर भैरव, जिसको Prabhas प्ले कर रहे हैं। अब इंटरेस्टिंगली पोस्ट में यह भी लिखा है कि from the future streets of Kashi, Introducing BHAIRAVA from kalki 2898 AD। यानी कि BHAIRAVA का जो कैरेक्टर है वो मूवी के डिस्टोपियन फ्यूचर में एग्जिस्ट करने वाले काशी शहर का ही बाशिंदा है। यानी कि हमें इस मूवी में काशी सिटी का डिस्टोपियन फ्यूचर भी देखने को मिलेगा। और काशी को लेके एक काफी इंटरेस्टिंग मान्यता है जो कि हमें कई सारे स्क्रिप्चर्स में भी देखने को मिलती है। ऐसा माना जाता है कि काशी शहर भगवान शिव के त्रिशूल पर बसा है और भगवान शिव स्वयं कैलाश के बाद अगर कहीं निवास करते हैं तो वो जगह काशी ही है। इतना ही नहीं, ऐसा भी माना जाता है कि यदि किसी के जीवन काल का अंतिम समय काशी में बीते और उसकी मृत्यु काशी में हो तो मान्यताओं के अनुसार उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। वेल अब हाँ, काशी के भगवान शिव के त्रिशूल पे बसी होने वाली बात एक मेटाफर के तौर पे यूज की जाती है, which means कि काशी महादेव को अति प्रिय है, उनके हृदय के काफी क्लोज है। एंड इसमें कोई दो राय नहीं है कि काशी भगवान शिव का शहर है। वहां पे आप जहां देखोगे वहां शिव के दर्शन होंगे। मेरा भी अभी कुछ महीनों पहले काशी जाना हुआ था और वहां मन ऐसा रमा कि वापस आने का मन नहीं हुआ, बड़ी मुश्किल से वापस आया हूं। शाम को गंगा घाट की वो आरती और उसके बाद देर रात तक मणिकर्णिका घाट पे मोक्ष पाते शवों की चिता में प्रज्वलित होती अग्नि का साक्षी होना। बहुत कम ही ऐसे भाग्यशाली होते हैं जिनको ऐसा अनुभव पाने का सुअवसर मिलता है और मैं यहाँ पे अपने आप को भाग्यशाली कहने से तनिक भी पीछे नहीं हटूंगा। खैर, अब तुम सोच रहे होंगे कि मैं तो kalki की अपडेट जानने आया था भाई, ये कहाँ प्रेम भाई हमें काशी घुमा रहे हैं। तो मेरी जान, kalki, काशी और महादेव, इन सब का आपस में गहरा कनेक्शन है और इसी बहाने मैं तुम्हें काशी भी घुमा दिया। वेल, तो Prabhas के कैरेक्टर BHAIRAVA के इंट्रोडक्शन के साथ ही ये तो तय हो गया कि मूवी में Prabhas का कैरेक्टर शायद kalki प्ले नहीं कर रहा है। यानी अभी तक हमारी मोस्टली स्पेकुलेशंस जो ये कह रही थी कि Prabhas ही kalki है, वो सारी फेल होती नजर आ रही है। लेकिन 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 रुको जरा, सब्र करो। हमने एक और चीज डिस्कस की है कई बार कि ये मूवी kalki के लेजेंड को लिटरली मीनिंग में नहीं बल्कि एक मेटाफोरिकल वे में कन्वे करेगी। यानी कि मे बी इसमें kalki अवतार की प्रोफेसी को literally as it is follow नहीं किया जाएगा जैसा स्क्रिप्चर्स में मेंशन है, बल्कि उनसे जुड़ी कथाओं और चरित्रों को मेटाफोर के तौर पे यूज किया जाएगा। और यही तो मजा है कहानी का, वरना अगर हर चीज हमें उसी हिसाब से देखने को मिल जाएगी जैसा लेजेंड्स में बताया गया है तो फिर सब कुछ स्पॉइल ही हो जाएगा ना। यानी कि अब यहाँ पे kalki में भी कोई इंसान ना हो कि कोई अस्त्र, कोई मशीन या फिर कोई और प्रोजेक्ट भी हो सकता है। मे बी उस टाइम मशीन को बनाने वाला वो प्रोजेक्ट ही, जो प्रोजेक्ट के कहा जा रहा था वो प्रोजेक्ट kalki हो, जिसके थ्रू कमल हासन का कैरेक्टर तीनों कालों पे राज करना चाहता है। क्योंकि अकॉर्डिंग टू डॉक्टर सिद्धांत आर्या, जो फ्यूचर देख सकता है वो फ्यूचर बदल भी सकता है, और जो फ्यूचर बदल सकता है उसे भगवान के बराबर ही माना जाता है। गलत, भगवान के बराबर नहीं बल्कि भगवान ही माना जाता है। लेकिन kalki मूवी के कॉन्टेक्स्ट में हम फ्यूचर की जगह टाइमलाइन शब्द का इस्तेमाल करें तो ज्यादा उचित रहेगा आई थिंक। यानी कि जो टाइम ट्रेवल कर सकता है वो टाइमलाइन बदल भी सकता है, और जो टाइमलाइन बदल सकता है वो खुद को भगवान ही मानने लगता है। और मूवी के पोस्टर्स में दिखाए ट्रायंगल टाइमलाइन के तीनों कालों, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को ही सिंबलाइज करता है। वेल, तो ये तो हुई विलन के मोटिव की बात। अब आते हैं भैरव पे। काशी में एक मंदिर है श्री कोतवाल भैरव का, और ऐसा माना जाता है कि जब तक आप कोतवाल भैरव जी के दर्शन नहीं कर लेते हो तब तक बाबा विश्वनाथ के दर्शन अपूर्ण माने जाते हैं और भैरव को भगवान शिव का ही रूप माना जाता है। और चूंकि भगवान विष्णु के हर अवतार में भगवान शिव भी किसी न किसी रूप में उनका साथ देने आते रहे हैं, फिर चाहे भगवान राम और भगवान कृष्ण के समय में भक्त हनुमान जी हों या फिर भगवान परशुराम के समय गुरु महादेव जी हों, महादेव हर जगह मौजूद है। उसी तरह kalki मूवी में भी प्रोजेक्ट kalki को पूरा करने का बीड़ा उठाया है भैरव ने, और भैरव के लिए काशी से उपयुक्त स्थान और हो ही नहीं सकता। और अगर हम ध्यान दें तो kalki की ग्लिम्स के टाइम पे भी हमें दिखाया गया था कि when the world is taken over by the darkness a force will rise. और इसके साथ ही हमें भगवान शिव की एक मिनिएचर प्रतिमा दिखाई जाती है रेबल्स के हाथों में, एज if भगवान शिव उनके मसीहा बन के आएंगे। और उसी के साथ नेक्स्ट शॉट में शंख बजता है और Prabhas के कैरेक्टर की एंट्री दिखाई जाती है, which means कि Prabhas जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं वो भगवान शिव से रिलेटेड ही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारी जितनी भी थ्योरीज थी वो सारी ही फेल हो गई हैं यहाँ पे, और मूवी में हमें Prabhas के मल्टीपल कैरेक्टर्स देखने को नहीं मिलेंगे, वो सब भी होगा। बस इंतजार करो अब अगली वीडियो का। मिलेंगे कुछ और नई स्पेकुलेशंस के साथ, कुछ और नई थ्योरीज के साथ। आखिर इमेजिन करना और डॉट्स जोड़ना, यही तो अपना काम है, इसी में तो मजा आता है। वेल, वीडियो को लाइक कर दो और भयंकर रूप से शेयर कर दो ताकि सबको पता चल जाए कि आग लग चुकी है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।